हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको जो है रियलिटी चेक देने वाला हूँ लग्जरी ब्रांड्स के, मतलब जितने भी हमारे इंडिया में लग्जरी ब्रांड है फिलहाल उनका। एक एग्जांपल दूँ तो भाई आपको महिंद्रा की भी जो है सर्विस पता है किस लेवल की है, मारुति की भी पता है और स्कोडा की भी पता है, क्योंकि भाई ये सारे जो ब्रांड्स है वे बजट सेगमेंट से अपनी कार्स को जो है लॉन्च करना शुरू करते हैं। लेकिन भाई दूसरी तरफ ऑडी, BMW, Mercedes, Volvo, ये ब्रांड्स ऐसे हैं जिनको भाई हर एक इंसान जो है अफोर्ड नहीं कर पाता है, कर पाता है तो वो इन्हें जो है खरीदता नहीं है। इसी वजह से इनकी जो सर्विसेज है और आफ्टर सेल सर्विस है ये हर एक बंदे को जो है नहीं पता है। भाई आज की वीडियो में हमने पूरी रिसर्च के साथ में हर एक कस्टमर के रिव्यू के साथ में जो है इन्हीं कंपनीज को जो है रैंक करा है by their service, ambience, after sales, हर एक चीज में। तो भाई यस, इस रिसर्च के दौरान जो है मैं भी एक चीज से हैरान हुआ कि मतलब इस जो लग्जरी सेगमेंट है उसमें भाई लास्ट नंबर पे हमें एक ब्रांड रखना पड़ रहा है जो कि पर्सनली मुझे खुद बहुत ज्यादा पसंद है, जिसका नाम है भाई the legendary Land Rover. Yes, इसके नीचे जो है भाई तीन अलग-अलग वे आते हैं, जैसे कि रेंज रोवर, लैंड रोवर और जैगवार। और भाई अपना जो डिफेंडर सीरीज है ये तो आपको पता ही होगा, बहुत हाइप में चल रहे हैं भाई ये लोग। लेकिन गाइस जो फीडबैक है वो कुछ अलग ही आया है। मतलब मैंने ये जाना है कि यार अगर आप इनके शोरूम में कोई इंक्वायरी के लिए जा रहे हो या फिर इनकी कार परचेज करने के लिए जा रहे हो तो भाई इनकी कार पे जो है वेटिंग चल रही है। वेटिंग नॉर्मल है, कोई बात नहीं, लेकिन आपको अच्छी तरीके से भाई ट्रीट नहीं किया जा रहा है और टेस्ट ड्राइव व्हीकल आपको प्रोवाइड नहीं हो रहा है। दो चार महीने का वेट करके अगर आपने कार ले ली तो उसके बाद भाई आफ्टर सेल्स भी आपको उस लेवल की नहीं मिल रही है जो आपको लग्जरी ब्रांड्स में मिलनी चाहिए। यस, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि भाई ये बिल्कुल ही ब्रांड नीचे आता है इन सर्विसेज में, नहीं भाई, जो अपने नॉर्मल ब्रांड्स हैं उनसे तो भाई ओवरऑल अच्छा ही है सर्विस वगैरह में, लेकिन लग्जरी ब्रांड जो होना चाहिए, मतलब एक करोड़ की इंसान गाड़ी ले रहा है तो भाई वो जो जिस लेवल की सर्विस वो चाह रहा है वो सर्विस जो है नहीं मिल पाएगी। एंड गाइस उसके बाद अपना एक ब्रांड आता है जो कि भाई बड़ी सेफ कार बनाता है। यस, सेफ्टी से समझ ही गए होगी, मैं बात कर रहा हूँ वोल्वो की। तो भाई यहाँ तक आते आते सर्विस एक्सपीरियंस जो है काफ़ी अच्छा हो जाता है। एंड यस गाइस, जितने भी मैंने रिव्यूज़ वगैरह देखे और भाई हर जगह जहाँ भी रिसर्च करी तो वोल्वो की सर्विसेज को सब जो है ओके ओके बता रहे हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है वोल्वो से। यस, लेकिन इनकी कार्स वगैरह जो है काफ़ी कम बिक रही है क्योंकि ये सेफ्टी पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, लेकिन ओवरऑल लोग भाई कम प्रेफर कर रहे हैं। अब भाई वो तो लोग ही जानते होंगे क्यों, लेकिन यस गाइस सर्विसेज में ये ब्रांड जो है रेंज रोवर से तो ऊपर आता है, लेकिन इससे भी अच्छे अच्छे और तगड़े तगड़े ब्रांड अभी बच रखे हैं। एंड गाइस थर्ड नंबर पे आती है ऑडी, क्योंकि यार ऑडी एक ऐसा ब्रांड है जो कि हर एक ब्रांड का कुछ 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 आपको मिक्स करके एक ओवरऑल बहुत अच्छा प्रोडक्ट देता है। और साथ में भाई ये जर्मन ब्रांड भी है, मतलब आपको पता ही होगा ये वॉक्सवैगन ग्रुप से ही बिलोंग करता है। तो इसकी ड्राइविंग भी आपको अच्छी लगेगी, सर्विसिंग भी अच्छी लगेगी। ओवरऑल पैकेज अगर आपको चाहिए तो ऑडी का यस कहीं ना कहीं अच्छा निकल के बनता है। उसके बाद में डिस्काउंट वगैरह भी गाड़ियों पे बहुत अच्छे देते हैं। यस गाइस, ओवरऑल सर्विसेज वगैरह में और हर एक चीज़ में कस्टमर को जो ट्रीट करने का तरीका होता है, हर एक चीज़ में ऑडी जो है कहीं ना कहीं एवरेज से ऊपर रहती है और बहुत अच्छी तरीके से ट्रीट करते हैं, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी इससे भी ऊपर ऊपर बैठे हैं वो अभी आपको पता लग जाएंगे। तो यस, सेकंड नंबर पे मतलब जो भाई इसका सेकंड टॉप है इस वीडियो का ब्रांड वो है BMW। मतलब इस ब्रांड को बताऊं तो भाई लिटरली मैं फर्स्ट नंबर पे रखना चाहता था, लेकिन 19-20 के फर्क की वजह से जो है सेकंड पे रखना पड़ रहा है। गाइस एक तो इनके भाई प्रोडक्ट ही इतने अच्छे हैं, मतलब आप अगर पावर कार में चाहिए तो भाई BMW में ही जाना पड़ेगा और बेस्ट प्रोडक्ट आपको मिलेंगे उसके। ऊपर से भाई इनकी जो सर्विस है, चाहे वो आप कार खरीदते वक्त या फिर भाई आफ्टर सेल्स वाली हो, दोनों का ही फीडबैक बिल्कुल टॉप नॉच आया है। तो यस गाइस, BMW की कार अगर आप लग्जरी सेगमेंट में लेना चाहते हो तो भाई कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, काफ़ी अच्छी सर्विसेज आपको मिलेगी, टॉप नॉच बिल्कुल। एंड यस, आप समझ ही गए होगे भाई जो फर्स्ट नंबर है वो तो मिलने वाला है मर्सिडीज़ को, क्योंकि भाई मर्सिडीज़ का मार्केट इमेज भी कुछ ऐसी है कि मतलब वो हर एक चीज़ में एक प्रीमियम टच और भाई हर एक लेवल की जितनी भी उनकी सर्विसेज है उसमें भी भाई बड़ा ही प्रीमियम टच देते हैं। और पर्सनली मैंने जितने भी भाई मर्सिडीज़ के ओनर्स देखे हैं भाई वे बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं अपनी सर्विसेज से। अगर उन्हें वारंटी वगैरह भी क्लेम करनी होती है तो मतलब कस्टमर के कहने से पहले कंपनी वाले भी बात कह देते हैं। तो यस गाइज, अगर मेरे हिसाब से देखो तो BMW and Mercedes इनकी सर्विसेज ओवरऑल लग्जरी ब्रांड्स में बहुत अच्छी है। बाकी हर एक लग्जरी ब्रांड की काफ़ी अच्छी सर्विस है, लेकिन इसमें से भाई रेंज रोवर काफ़ी पीछे है, मतलब मर्सिडीज़ BMW से देखोगे तो काफ़ी पीछे है। तो मैं यही चाहता हूँ मतलब रेंज रोवर जो है अभी टाटा ओन कर रही है और आजकल भाई पता नहीं टाटा इंप्रूवमेंट क्यों नहीं कर रहा है लग्जरी ब्रांड में, तो उन्हें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट करनी चाहिए। यही होप है मेरा जल्दी से जल्दी जो है इंप्रूव करे, क्योंकि भाई उधर लोग करोड़ों करोड़ों रुपए लगा के बैठे हैं, वे जो टाटा मोटर्स है वो वाला एक्सपीरियंस नहीं लेना चाहते, वो बिल्कुल क्लासिक रेंज रोवर वाला ही एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं। भाई गाइस आपका इन कार से कोई एक्सपीरियंस है तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करना, ताकि व्यूअर्स उनको भी पढ़ के पता लगा पाए कि एक्चुअल में किसकी सर्विस कैसी है। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। किसी टॉपिक पर वीडियो बनवाना चाहते हो तो भाई कमेंट कर दे। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री राम।